T.N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी प्रिष्ट चौंटीस पाठ नौ आनंदमई कविता शीर्शक दुनिया रंग बिरंगी नीला जैसे खुला आकाश है सागर का नीला पानी है मोर के सुन्दर पंक हैं और पेड़ पर बैठे पंची है पीला जैसे चमचमाता सूरज है पका आम और केला है सबजियों में नीमबू है और सूरज मुखी का फूल है लाल जैसे फलों में सेब है खुश्बुदार फूल गुलाब है चेरी और लाल टमाटर है और मेरी नाक पर फुनसी है हरा जैसे हरी हरी ये घास है मीठे मीठे मतर है पालक और बंदगूभी है और पेड़ के हरे हरे पत्ते हैं लेखि का देवी का रंगाचारी इस प्रिष्ट पर एक चित्र भी दिखाया गया है जिसमें एक पेड़ पर बैठा एक पक्षी दिखाया गया है नीचे एक मोर अपने पंख फैलाए दिखाया गया है साथ ही इस प्रिष्ट पर बाई और बीच में सूरज मुखी का पौधा दिखाया गया है जिस पर सूरज मुखी के फूल निकले हुए हैं इसके अलावा इस प्रिष्ट पर बाई और नीचे टमाटर का पौधा दिखाया गया है जिस पर टमाटर उगे हुए हैं प्रिष्ट पैंटीज सोचिए और लिखिए एक अपनी पसंद के रंग पर कविता लिखिए जैसे दुनिया रंग बिरंगी को लिखा गया है यहां पर आपके लिए रिक्त स्थान दिये गए है जहां आपको अपने पसंद के रंग के उपर एक कविता लिखनी है दो, कविता में नीले रंग के कुछ उदाहरण आए हैं जैसे खुला आकाश कविता में आए उदाहरणों से अलग आप अपने अनुभाव से नीले और पीले रंग के कुछ उदाहरण लिखिये यहां पर दिये गए रिक्त स्थान में आपको नीले और पेले रंग के कुछ उदाहरण लिखने है शब्दों का खेल बे मेल शब्द को ढूंड कर लिखिये एक चूहा, बिल्ली, कुत्ता, मचली रिक्त स्थान दो, दर्वाजा, खिडकी, छत, पेल, रिक्त स्थान तीन, चादर, घर, तकिया, गदी, रिक्त स्थान चार, साइकिल, कार, रास्ता, रेल, रिक्त स्थान पाच, दूध, पानी, लड्डू, छाच, रिक्त स्थान सारंगी, वाचनस्वर, बावला कोचर और मम्ता मलकानी दिक्त स्थान